नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आज की एक और नई वीडियो में, जहां पर हम बात करेंगे John Deere 5405 Gear Pro और Swaraj 963 FE के बारे में, ताकि आपको अंदाज़ा लग सके कि आपकी ज़रूरत के मुताबिक आपके लिए कौन सा TRACTOR सही रहेगा। तो शुरुआत करते हैं इनके बोनेट से। John Deere 5405 में सिंगल पीस बोनेट मिलता है, जिसको चाबी के साथ लॉक और ओपन कर सकते हैं। वहीं पर Swaraj 963 में भी आपको सिंगल पीस बोनेट मिलेगा, जिसको ओपन करने के लिए एक स्लाइड लॉक दिया गया है, जिसको पुश करके बड़ी ही आसानी से इसके बोनेट को ओपन कर सकते हैं। और इसके बाद बात करें इनके इंजन की, तो John Deere 5405 में उनतीस सौ सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन मिलता है, जो कि इक्कीस सौ आर पी एम पर तिरसठ एच पी की पावर जनरेट करेगा। वहीं पर Swaraj 963 में चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन मिलता है, जो कि इक्कीस सौ आर पी एम पर साठ से पैंसठ एच पी की पावर जनरेट करता है। इसी के साथ इनके फ्यूल पंप को देखें तो इन दोनों ही TRACTOR में बॉश कंपनी का इनलाइन फ्यूल पंप मिलता है। वहीं पर अगर एयर क्लीनर की बात की जाए तो इन दोनों ही TRACTOR में ड्राई टाइप एयर क्लीनर मिल जाता है। और अब गियर बॉक्स को देखें तो John Deere 5405 में collar shift gear box side shift के साथ मिलता है, जिसमें बारह फॉरवर्ड और चार रिवर्स स्पीड मिलेंगी। वहीं पर Swaraj 963 में synchromesh gear box side shift के साथ मिलेगा, जिसमें बारह फॉरवर्ड और दो रिवर्स स्पीड मिलती हैं। इसी के साथ अगर इनके क्लच को देखें तो इन दोनों ही TRACTOR में डबल क्लच इंडिपेंडेंट लीवर के साथ मिलता है, जिससे पीटीओ को बड़ी ही आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। इसके बाद इनके प्लेटफॉर्म को देखें तो John Deere 5405 में काफ़ी स्पेशियस प्लेटफॉर्म मिलता है, लेकिन इसके प्लेटफॉर्म में बीच में थोड़ा बम्प देखने को मिलेगा। वहीं पर Swaraj 963 में फ्लैट प्लेटफॉर्म काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ मिलता है। और इसी के साथ 5405 में आपको टिल्ट एडजस्टमेंट स्टीयरिंग मिलता है, जिसको आप अपने ड्राइविंग पोस्चर के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। वहीं पर Swaraj 963 में आपको सिंपल स्टीयरिंग ही मिलेगा। फ्रंट एक्सल की बात करें तो John Deere 5405 में नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल मिलता है। इसी के साथ ही इसमें सिंगल एक्टिंग हाइड्रोलिक स्टीयरिंग मिल जाएगा। वहीं पर बात करें नौ सौ तिरसठ की तो नौ सौ तिरसठ में एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल मिलता है, जिसकी चौड़ाई ज़रूरत के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ नौ सौ तिरसठ में भी सिंगल एक्टिंग हाइड्रोलिक स्टीयरिंग मिल जाता है। इसके बाद बात करें इन दोनों के ब्रेक की तो John Deere 5405 में हाइड्रोलिक असिस्ट OIB brake मिलते हैं, जो कि सेल्फ एडजस्टमेंट के साथ आते हैं। वहीं पर Swaraj 963 में मैकेनिकल एक्चुएटेड OIB brake मिलेंगे और ये मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ आते हैं। और अब अगर इन दोनों TRACTOR की डायमेंशंस की बात की जाए तो John Deere 5405 में दो हज़ार पचास एम एम का व्हील बेस, चार सौ पच्चीस एम एम ग्राउंड क्लियरेंस और 2280 केजी का टोटल वेट मिल जाता है। वहीं पर Swaraj 963 में 2210 mm व्हील बेस, 425 mm ग्राउंड क्लियरेंस और 2650 केजी का टोटल वेट मिल जाएगा। इसी के साथ अगर इनके टायर साइज़ को देखें तो John Deere 5405 में फ्रंट टायर छः पाँच बीस और रियर टायर सोलह नौ तीस के मिल जाते हैं। इसी के साथ John Deere 5405 में रियर टायर में सोलह नौ अट्ठाईस का ऑप्शन भी मिल जाता है। वहीं पर Swaraj 963 में फ्रंट टायर सात पचास सोलह और रियर टायर सोलह नौ अट्ठाईस के मिल जाते हैं। लिफ्ट को देखें तो John Deere 5405 में थ्री पॉइंट सेंसिंग लिफ्ट 2000 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ मिलती है। वहीं पर Swaraj 963 में फोर सेंसिंग पॉइंट लिफ्ट 2200 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ मिलेगी। इसी के साथ इन दोनों ही ट्रैक्टर में इम्प्लीमेंट लगाते समय लिफ्ट को पीछे से ही ऊपर या नीचे कर सकते हैं, लेकिन Swaraj 963 में लिफ्ट को पीछे से ऊपर या नीचे करने के लिए मैकेनिकल लीवर मिलता है। वहीं पर 5405 में लिफ्ट को पीछे से ही ऊपर या नीचे करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मिल जाते हैं। इसके बाद बात करें पीटीओ की तो John Deere 5405 में सिक्स अप्लायंस में 540 स्टैंडर्ड के साथ 540 इकोनॉमी या फिर रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपको चौवन एचपी की पीटीओ पावर मिलती है। वहीं पर Swaraj 963 में सिक्स अप्लायंस में 540 स्टैंडर्ड, 540 इकोनॉमी, मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिल जाता है। और रियर एक्सल को देखें तो इन दोनों ही ट्रैक्टर में planetary drive reduction rear axle मिलता है। और जैसा कि मैं अपनी पिछली हर वीडियो में बताता हूं कि प्लेनेटरी ड्राइव का फ़ायदा ये होता है, इससे ट्रैक्टर का डिफरेंशियल यानी क्राउन पिनियन तो सेफ रहता ही है, साथ में ट्रैक्टर की किसी भी इम्प्लीमेंट या ट्रॉली को खींचने की ताकत भी कुछ परसेंट तक बढ़ जाती है। और वीडियो के अंत में बात करें दोनों ट्रैक्टर के प्राइस की तो John Deere 5405 की कीमत हरियाणा स्टेट में टू व्हील ड्राइव में नौ लाख पचास हज़ार है। वहीं पर Swaraj 963 की कीमत टू व्हील ड्राइव में हरियाणा स्टेट में आठ लाख अस्सी हज़ार है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब और Facebook पेज को फॉलो करें।